नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगा दोस्तों जो आपके सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर देंगी क्या आपके सरीर की कोई नस दबी हुई है और इस दबी हुई नस के करण आपको दर्द रहता है या आपके सरीर के अंदर नसों की कमजोरी है उस नसों की कमजोरी के करण आपको स्ट्रेस ठकान रहती है या पूरे स्रीर में दर्द रहता है या नसों में गैस होने की समस्य है या दोस्तों आपकी नसों में खिचाव आ गया है जिससे की आपको दर्द की समस्य है या आपके स्रीर में अन्य कोई समस्य है तो दोस्तों आप इन तीन चीजों को खाना सुरू करते हैं और आपको पहले ही दिन से, पहली ही खुराक से इसका असर दिखाई देगा और दोस्तों आपकी यह सभी समस्याएं बिलकुल दूर हो जाएंगी दोस्तों वैसे मैं आपको बता दूँ कि चाहे मैं बताऊं या कोई भी बताए आप यह मत करना कि मैंने बॉल दिया और आप इन तीन चीजों को पूरे महीने बर खाते रहें दो महीने खाते रहें तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि उससे आपको कोई भी फाइदा नहीं होगा यह पस्त बात है फिर आप मत बोलना कि हमें कोई फाइदा नहीं हुआ दोस्तों किसी भी चीज़ को चाहे आप मेरी वीडियो देखें या किसी की भी वीडियो देखें या आपको कोई भी बताएं किसी भी चीज़ को आपको लगातार सेवन नहीं करना चाहिए मैक्सिमम एक से दो वीक तक आप सेवन करें उसके बाद उसमें एक वीक का गयप जरूर दें तब ही वो चीज या वो नुस्खा आपके लिए काम करता है और यदि आप लगातार तीन महिने चार महिने खाते जा रहे हैं बस खाते जा रहे हैं जब भी कोई नुस्खा या कोई हैल्थ के लिए अच्छी चीज खाएं आज कीसे वडियो में हम जिस पहली चीज के बारे में बात कर रहे हैं वह है दोस्तो कदू के बीच और दोस्तो कदू के बीचों के फाइदे कौन नहीं जानता दोस्तो कद्दू के बीच हमारी सेहत के लिए कवरदान की तरह काम करते हैं दोस्तो वैसे तो कद्दू को खाना तो कोई पसंद नहीं करना पर इसके बीज हैं बेहद चमतकारी जो दोस्तो आपके दिल को मजबूत बनाते हैं आपको दिल की बिमारियों से बचाते हैं क्योंकि इसके एक चोथाई कप में हमारे दिन भर की मेगनीशियम की कमी पूरी हो जाते हैं और यदि मेगनीशियम हमें proper मिलेगा तो हमारा blood pressure control में रहेगा दिल हमारा मजबूत रहेगा दिल को heart attack और heart block जाने की समस्या बहुत कम हो दोस्तो यदि आप कद्दू के बिजों का सेवन करते हैं तो इससे आपका immune power immune system मजबूत होता है जिससे आप viral सर्दी खांसी जुखाम जैसे संकर्मनों से बचे रहते हैं और इसके इलावा कद्दू के बीज आपको depression से भी बचा कर रखते हैं दोस्तो मधूमे का खत्रा यmiyorum यदि आप के प्रिवार में पहले से किसी को diabetes की बिमारी है तब आपको कद्दू के बीजों को अपनी life में सामिल कर ही लेना चाहिए क्योंकि यदि आपके परिवार में पहले से किसी को diabetes की बीमारी है तो आपको भी होने के chances बहुत अधिक हैं और दोस्तो सोध करता ये बात कहते हैं कि कद्दू के बीज insulin की मातरा को संतुलित करने का काम करते हैं ऐसे में ये मदुमे रोगियों के लिए बहुत अधिक फाइदेमन है और यदि आपके परिवार में पहले से diabetes है तब आपको इनका सेवन जरूर करना चाहिए दोस्तो यदि आपको एनिंद्रा की समस्य है या आपको स्ट्रेस रहता है तब भी दोस्तो आपको कद्दू के बीजों का सेवन करना चाहिए क्योंकि ये एनिंद्रा को दूर करेंगे और आपको अच्छी नींद लाने में मदद करेंगी और जो दोस्तो इसमें दूसरी चमतकारी चीज है वह है दोस्तो अलसी और दोस्तो अलसी के बीज ओमेगा-3 fatty acid से भरपूर होते हैं जो आपके दिल के लिए एक वर्दान की तरहे काम करते हैं और diabetes के रोगयों के लिए भी ये बहुत अधेक फाइदिमंद हैं क्योंकि अलसी म अमेगा-3 fatty acid पाए जाते हैं जो आपके cholesterol level को सही करने में आप ही मदद करते हैं दोस्तो अलसी के बीज आपके पाचन के लिए भी बहतर होते हैं ये आपके पाचन तंतर को मजबूत बनाते हैं और आपको पेट के रोगों से छुटकारा लिलाते हैं कबच गैस और STD के समस आपको कभी नहीं होती हैं दोस्तो अलसी के बीज में मुझूद antioxidant और phytochemicals बढ़ती उमर के लक्षनों को कम करते हैं जिससे कि आपकी तवचा पर पढ़ने वाले जुरियों से आपको निजात मिलती हैं यानि आप लंबे समय तक अपने चेहरे को सुन्दर बनाए रख सक करते हैं यदि आप अपने मुटापे को कम करना चाहते हैं तब भी अलसी के बीज आपके वजन को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं क्योंकि ये आपके metabolism को boost करते हैं जिससे कि आपको इन मुटापे की समस्या से या इससे होने वाले बीमारियों से छुटकारा मिलता ह दोस्तों यदि आपके सरीर में आपको कहीं भी दर्द रहता है अर्थ्रैटिस का दर्द है या जोडों का घुटनों का यानि कि किसी भी परकार का दर्द है तब भी दोस्तों अलसी के बीज बहुत अधिकार गर हैं क्योंकि ये आपकी हाड़ियों को मजबूत बनाते हैं ह हाड़ियों की केलसिम की कमी को दूर करते हैं और आपको इन दर्द से छुटकारा दिलाते हैं। और जो तीसरी से में चीज है वह है दोस्तो बादाम। और दोस्तो बादाम कोण नहीं जानता बादाम खाने के फाइदे। तबी तो हमारी मां हमें 55 से ही बादाम का सेवन कराती आई हैं कि दो बादाम तो खालो यदि बिमारियों से बचना है। चमतकारी हैं और कितने सारे रोगों से आपके सरीर को बचाने का काम करती हैं। तो चले दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इन तीने चीजों को खाना कैसे हैं। प्रियोग आपको नहीं करना है अप गुड का सेवन करेंगे तो उससे आपको और भी अधिक फाइदे मिलेंगे तो आप इस तरीके से इसका सेवन कर सकते हैं लेकिन आपने सेवन जरूर करना है और जैसे कि मैंने पहले बताया लगातार सेवन नहीं करना है एक से दो वीक आप सेवन करें उसके बाद एक से दो वीक का गैब दें उसके बाद फिर सेवन करें और फिर देखिए दोस्तों किस बात की हैं आप भी आज से ही सुनुस्खे का प्रयोग सुरू कर दें और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दें तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो पलीज लाइक और सेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चै झाने वा तोस्तों